आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दिवाली के लिए बहुत ही इजी और टेस्टी मिठाई, जिसे आप एक से दो हफ्ते तक स्टोर करके भी खा सकते हैं। बनाने में बहुत आसान है, तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। बनाने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रख दिया है। अब हम उसमें वन फोर्थ कप घी डाल देंगे। आप चाहें तो घी में भी या रिफाइंड ऑयल में भी, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे बना सकते हैं, लेकिन कोई भी मिठाइयाँ घी में ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। अब हम इसमें आधा कप बेसन डाल देंगे। आप किसी भी अच्छे क्वालिटी का बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं या जो भी आपके घर में हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसे लगातार चलाते हुए पंद्रह मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, जब तक कि बेसन से घी जो है अलग ना होने लगे और इसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसे गीला गीला ना हो जाए। देख सकते हैं मैंने कितना ड्राई डाला था जब मिक्स किया था तो, और ये बिल्कुल भी एकदम से गीला हो गया है, घी अलग होने लगा है। इसकी पहचान यही होती है, जब आपका बेसन रोस्ट हो जाएगा तो कलर चेंज हो जाएगा और बेसन एकदम गीला हो जाएगा, घी अलग होने लगेगा। मुझे रोस्ट करते हुए इसे सोलह से सत्रह मिनट हो चुके हैं और बेसन का कलर भी बिल्कुल अलग हो गया है। खुशबू भी बहुत मज़ेदार आ रही है, पूरा घर जो है खुशबू से भर चुका है और इसका जो मतलब टेक्सचर है वो भी देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ हो गया है। तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम गैस पे एक दूसरा पैन रखेंगे। मैंने ऐसे फ्राई पैन रखा है। अब हम उसमें आधा कप चीनी डाल देंगे, साथ में थोड़ा सा पानी डालेंगे, चार से पाँच चम्मच पानी डालें। अच्छी तरीके से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम जो है थोड़ा हाई कर देंगे। थोड़ी सी इलायची को ऐसे क्रश करके डाल देंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करते रहेंगे। हमें इसे एक तार की चाशनी बनानी है और चाशनी हमारी रेडी है। अब हम जिसमें बेसन को रोस्ट किया था उस पैन को धीमी आंच करके गैस पे रखेंगे। देख सकते हैं गैस का फ्लेम लो कर दिया है। अब हम इसमें चाशनी को डालेंगे और मिक्स करेंगे। मैंने आधा से ज़्यादा चाशनी डाली है, थोड़ी बचा ली है, ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में भी डाल देंगे। अच्छी तरीके से हमें इसे मिक्स करते रहना है। गैस का फ्लेम लो ही रखें। इस स्टेज पे गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई ना रखें। अभी जैसे जैसे मिक्स होता जाएगा पैन बिल्कुल छोड़ने लगेगा। अब हम बाकी बची हुई चाशनी भी डाल देते हैं। अगर आप मीठा कम पसंद करते हो तो थोड़ा कम चाशनी डालें। वैसे तो जो मिठाइयाँ होती हैं मतलब मीठी ही होती हैं। और इसे अब हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। जैसे जैसे पकता जाएगा ये ठीक हो जाएगा। और ये देख सकते हैं पैन भी बिल्कुल छोड़ दिया है। आप इसे पका लें ताकि ये टूटने वाले स्टेज पे हो जाए, एकदम जाली से जैसे इसमें पड़ने लगी। देख सकते हैं बिल्कुल जालीदार दिखने लगा है। हमारा जो मिक्सचर है बिल्कुल रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और अब हम इसे एक प्लेट में देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें जाली दिख रहा है आपको। अब हम इसे एक स्पून की सहायता से सेट कर लेंगे और ये बहुत जल्दी सेट भी हो जाता है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। मतलब बहुत झटपट ये मिठाई बनके तैयार हो जाती है और आप आराम से दो हफ्ते तक स्टोर करके खा सकते हैं। थोड़े से कटे हुए नारियल लगा देंगे। आप अपने मनपसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। और बर्फ़ी को आधे घंटे के लिए नहीं, दस पंद्रह मिनट में ये सेट हो जाती है। उसके बाद मैंने इसे कट कर लिया और ये हमारी बहुत ही टेस्टी बेसन की बर्फ़ी तैयार है। बहुत ही कुरकुरी है, आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत पसंद आएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.